अगर आप भी रोज़ के कामों से हो गए हैं बहुत ज़्यादा परेशान तो कीजिए कुछ ऐसे कमाल के ट्रिक्स का यूज़ जिससे आपका काम होगा बेहद आसान। Welcome back to Shweta kitchen and tips. तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। यहाँ पर सबसे पहले ट्रिक मैं यहाँ लेकर आ गई हूँ ब्लाउज़ से जो लटकन होती है ना ब्लाउज़ में, उससे रिलेटेड। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लटकन तो नहीं लगवाया, इस तरीके से छोटे-छोटे डमरू लगवाए थे क्योंकि वो लटकन जो होती है मुझे बहुत भारी लगती है। लेकिन ये डमरू जो है इसके कलर जो है थोड़े फीके हो गए हैं। अगर आप लटकन लगवा कर रखी हैं और उसका कलर फीका हो गया है या कलर उतर गया है तो आप एक छोटा सा काम कर सकते हैं। आप लीजिए नेल पेंट और नेल पेंट वो ले लीजिए, जैसे कि गोल्डन है तो वो लगा सकते हैं, सिल्वर है तो वो लगा सकते हैं, या फिर ब्लाउज़ से जो मैच करता हो आप उस कलर का ले लीजिए और उसे आप कलर कर दीजिए। तो कभी-कभी ये जो लटकन में बीच में लगा होता है ना हुक, वो उसमें जंग लग जाती है, तो उसके ऊपर भी आप उसे लगा सकते हैं नेल पेंट को, जिससे कि वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो देखिए पहले से काफ़ी ज़्यादा सुंदर दिख रहा है ना, आप खुद ही देख लीजिए रिज़ल्ट। ये पहले वाला और ये अभी जो हमने नेल पेंट लगा कर तैयार किया, तो मैं दोनों ही इसी तरीके से तैयार कर लूँगी और मुझे तो काफ़ी पसंद आया और काफ़ी यूज़फुल ही लगा। उम्मीद करती हूँ आपको भी ये ट्रिक बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी होगी। हम लेडीज़ों की ये कॉमन समस्या है, तो इससे छुटकारा पाने के लिए ना ही पैसा और ना ही टाइम की वेस्टेज करनी है। बस इस तरीके से ट्रिक का यूज़ कीजिए और फटाफट से आप इसको नया बना लीजिए। अब अगली ट्रिक, तो इस ट्रिक में मैंने एक स्केच पेन का यूज़ किया है जो कि बेकार हो गई है, मतलब ये सूख चुकी है, और इसका यूज़ हम करने वाले हैं कैंची के ऊपर। देखिए फ्रेंड्स, कैंची हम सब यूज़ करते हैं, घर में, बैग में, बच्चे भी अपने बैग में रखते हैं क्योंकि उन्हें भी क्राफ्ट वगैरह करने में इसकी मदद लेनी पड़ती है। तो इसका यूज़ सभी को लगता है, किचन में भी, घर में भी। तो इस वजह से इसको हमें बहुत सुरक्षित रखना होता है क्योंकि घर में छोटे बच्चे होते हैं या फिर हम ही हैं, बैग में अगर इसे ऐसे ही डाल के ले जाएंगे तो इससे जो है कई बार हाथों में चोट लगने की समस्या आ जाती है, जो कि हाथों में ये जिस जो इसका नुकीला पार्ट होता है वो कई बार घुस जाता है। तो इस तरीके से आप जो है स्केच पेन का ऊपर का भाग खोलकर उसके अंदर इस कैंची को डाल दीजिए। आप चाहे तो इसके कैप को भी निकाल सकते हैं, नहीं तो कैप को लगा रहने देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इसकी वजह से ये बिल्कुल सुरक्षित रहेगी। आप बैग में भी डाल के इसे कैरी कर सकते हैं। छोटे बच्चे भी अगर घर में रखी हुई है तो छुएंगे ना तो भी वो इससे उनको तुरंत से लगेगी नहीं। और बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, इसका यूज़ ज़रूर कीजिए। बच्चे भी अगर बैग में रखते हैं तो बैग फटने का जो डर होता है वो भी नहीं होगा। इस ट्रिक से आप जो है बहुत सारी समस्याओं से बच भी सकते हैं और बचा भी सकते हैं। सिर्फ एक बेकार पड़ी स्केच पेन का यूज़ करके कैंची को आप भी सुरक्षित रख सकते हैं। देखिए इस तरीके से ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगी। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। यहाँ पर ये जो बड़े दिए थे ये मैंने रख दिए थे साइड में।
क्योंकि मैं इनको फेंकने वाली नहीं हूँ, मैं इनको धुल के रखूँगी क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो वो ट्रिक मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी, लेकिन अभी के लिए मैं इस रुई बाती की ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए, रुई बाती हमें फेंकनी तो नहीं चाहिए, इस तरीके से इकट्ठा कर लेनी चाहिए। उसके बाद अगर आप चाहें तो इसमें कपूर डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप नहीं भी डालेंगे कपूर तो भी चलेगा, क्योंकि अगर तेल की बाती है तो तेल की खुशबू से ही वो काम कर देगा। अगर घी की है तो घी का भी बहुत बढ़िया स्मेल रहता है, उसकी जो खुशबू होती है वो पूरे घर में बहुत अच्छी आएगी। तो ये घी की बाती है और बस इसे जलाना है और पूरे घर में इस तरीके से आपको घुमा देना है। तो रुई बाती का भी यूज़ हो जाएगा, साथ ही साथ आपके घर में जो नकारात्मक ऊर्जाएँ हैं वो भी दूर हो जाएंगी और बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी रहेगी। उम्मीद है ट्रिक पसंद आई होगी। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। तो ये ट्रिक भी ब्लाउज़ से ही रिलेटेड है। जी हाँ, आप कहेंगे आज तो सारी ट्रिक ब्लाउज़ से ही है, लेकिन ये बहुत ही कमाल की ट्रिक है, इसको तो हर लेडीज़ को यूज़ करना चाहिए। तो देखिए, मैं बता रही हूँ यहाँ पर हुक से रिलेटेड एक बहुत ही कमाल की ट्रिक। देखिए, ब्लाउज़ बनाते हैं तो ब्लाउज़ में अगर इस तरीके से हुक लगा होता है, कई बार पीतल का लगा होता है तो बहुत ही अच्छा रहता है, लेकिन अगर पीतल का नहीं है, टेलर इस तरीके से हुक लगा देते हैं तो आपने देखा होगा कुछ ही टाइम के बाद उसमें जंग लग जाती है और उसकी जो सिलाई है वो भी टूट के या फिर ढीली हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। फिर हमें घर में ही इसे बनाना पड़ता है या तो टेलर के पास लेके जाना पड़ता है, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम भी ख़राब हो जाता है और फिर एक चीज़ के लिए आपको निकल कर जाना भी होता है। तो एक छोटा सा आप जुगाड़ कर लीजिए, आप ले लीजिए नेल पेंट, सिल्वर ले लीजिए, गोल्ड ले लीजिए या फिर ब्लाउज़ के ही कलर का ले लीजिए। इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक नेल पेंट ली है और इस हुक के ऊपर हम इसे लगाएंगे। तो देख, आप तो देख ही पा रहे हैं कि इसमें जंग लग चुकी है, लेकिन इस नेल पेंट को लगाने से ये बिल्कुल नया जैसा काम करेगा और नया जैसा दिखेगा भी। और साथ ही साथ अगर थोड़े बहुत ये ढीला हो गया या इसके धागे निकल रहे हैं तो वो भी नेल पेंट की वजह से बिल्कुल सेपरेट हो जाएंगे, मतलब सूख के चिपक जाएंगे, तो ये धागे भी इसके टाइट हो जाएंगे। तो देखिए, इसे मैंने सुखा लिया है, अब ये बिल्कुल नया जैसा लग रहा है। तो बस आप इस तरीके से अपने टाइम की भी बचत कर सकते हैं और साथ ही साथ पैसों की भी बचत कर सकते हैं और अपने ब्लाउज़ में लगे हुए हुक को तुरंत से ही ठीक कर सकते हैं। मतलब अगर आपको पहन के जाना है, आपने निकाला और आपने देखा कि ये ख़राब है, तो आपको ऐसा नहीं कि आपको उस टाइम पे ये काम नहीं देगा। ये इस ट्रिक का यूज़ कीजिए, आपका काम तुरंत से बन जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। यहाँ पर जो माचिस है, सर्दियों में हाथ जल्दी से सूखता नहीं है और माचिस का काम हम सबको लगता है, चाहे पूजा घर हो या किचन हो या फिर आग जलानी हो। तो इस तरीके से माचिस निकालते हैं और गीला हाथ होने की वजह से या फिर हाथों में नमी होने की वजह से अगर ऊपरी हिस्सा हम हाथ से पकड़ लेते हैं तो वो जलता बिल्कुल भी नहीं है, तो माचिस की तीली हो जाती है बिल्कुल से ख़राब। तो आप सबसे पहले देख लीजिए कि ये जो बारूद जिधर लगा हुआ है वो पूरा माचिस का हिस्सा एक तरफ हो और जो लकड़ी वाला है वो एक तरफ हो। उसके बाद एक छोटा सा काम करना है आपको।
इस तरीके से जिधर लकड़ी वाला हिस्सा है, यहाँ पर हमें या तो पेन से या पेंसिल से या फिर नेल पेंट से किसी भी चीज़ से आपको मार्क कर लेना है। तो यहाँ पर मेरे पास नेल पेंट ही पड़ी थी तो मैं इसी का यूज़ कर ले रही हूँ, क्योंकि ये जो है ना जल्दी से निकलेगा नहीं। हल्का सा ही नेल पेंट इसके ऊपर हमें यहाँ पर लगा देना है, जिससे होगा ये कि आपको इसका निशान दिखता रहेगा। और जब भी आप माचिस को उठाएंगे, अगर आपका हाथ गीला है या फिर हाथों में बहुत ज़्यादा नमी है तो भी आप माचिस को इस निशान की तरफ से नहीं खोलेंगे, क्योंकि इधर से अगर हम खोलेंगे तो ऊपरी हिस्सा आएगा, जिसकी वजह से अगर हम ऐसे पकड़ेंगे तो ये फिर से गीला हो जाएगा। इस निशान को देखने के बाद आप हमेशा निशान को उल्टे तरफ पर खोलिए और बहुत ही अच्छे तरीके से फिर आप ऊपर का हिस्सा जब पकड़ेंगे तो माचिस बहुत अच्छे से जलेगी। उम्मीद करती हूँ ये जो छोटी सी ट्रिक है ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी, क्योंकि इस ट्रिक से आपका बहुत टाइम बचेगा। अब देख लेते हैं अगली ट्रिक। तो देखिए इस तरीके से दिया हम सबने दिए दीपावली पर जलाए थे। तो कई बार होता ये है कि अगर हम बाहर रहते हैं, सिलबट्टा नहीं है, कोई पत्थर नहीं है, तो इस तरीके से हम इसका बहुत अच्छा यूज़ ले पाते हैं। तो हमें लेना है इस तरीके से सेफ्टी पिन, जो मोटी हो चुकी हो, जो कि कपड़ों में घुस ना रही हो। इस तरीके से आप इस पे घिस लीजिए। तो एक ख़ास चीज़ और है कि जब आप दिए पे इसे घिसेंगे तो इसमें कोई स्क्रैच नहीं आएगा, ये स्मूथली घिसेगी और बिल्कुल पतली हो जाएगी। मतलब ये इसमें ना कोई भी खरोच नहीं आएगी। जैसे कपड़े में हम डालेंगे तो कपड़े का जो धागा है वो खींचेगा भी नहीं। देखिए इसे मैंने घिसा है और आप देख पा रहे हैं कि कितनी नोकीली हो चुकी है पहले से काफ़ी ज़्यादा। अब यहाँ पे देखिए, पहले तो मैं इसमें डाल रही थी तो नहीं जा रहा था, अभी तो मैंने चारों ही मोटे मोटे, ये देख पा रहे हैं आप लोग, मोटी लेस लगी पड़ी है इसमें। इसमें मैं डालूंगी ये तुरंत से ही चला जाएगा। ये देखिए, तो ये छोटा सा ही जुगाड़ है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप अपना बहुत सारा टाइम पैसा बचा सकते हैं और छोटे-छोटे ट्रिक से आप अपने कामों को बेहद आसान कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।